नमस्कार दोस्तों किर्शी कानूनों को लेकर पूरे देश में एक अलग तरह का माहूल है कुछ लोग इसके खिलाफ हैं, कुछ लोग इसके समर्थन में हैं और किसानों का एक हिस्सा दिल्ली के बोर्डर पर प्रदर्शन कर रहा है लग बग सो दिनों से धर्रना हो रहा है इसके लावा जो दिल्ली के आसपास वाले स्टेट्स हैं खास्तोर से उत्तर परदेश, हरियाना, पंजाब, राजस्थान यहां पर बड़ी बड़ी जनसभाय हो रही हैं, रैलिया हो रही हैं और पॉलिटिकल पार्टियां मैदान में कूद उठी हैं कि इसका किसी तरीके से पॉलिटिकल लाव उठाया जाए इसके अलावा किसान नेता जनसंपर्ट कर रहे हैं कि जिससे कि इस आंदोलन को लंबा चलाया जा सके और केंद्र सरकार पर दबाव बनाया जा सके कि इन कानूनों को वो वापस ले बैराब, आज का जो वीडियो है उस वीडियो में मैं इस उद्दे पर बात विल्कुल नहीं करने जा रहा हूँ कि किसान आंदोलन सही है, गलत है, किरसी कानून सही है या गलत है इस वीडियो में मेरा मुख्य उद्देश्य आपको बताने का वो एक एक्स्क्लूसिव जानकारी देने का था वाला कि आप में से कुछ लोग इसका अनुमान लगा चुके होंगे लेकिन उसके बावजूद भी पबलिक डॉमेन में अब तक ये बात नहीं आई है पिछले दिनों राकेश टिकेट ने एक करेकरम में ये कहा कि किसान आंदोलन के समर्थन में बीजेपी का एक सांसद एक महीने के अंदर-अंदर इस्तिफा देने वाला है और राकेश टिकेट का इतना कहना था कि उसके बाद सारे देश में एक लहर सी दोड़ गई है और अटकलों का बाजार गरम हो गया कि राकेश टिकेट ने ये सही कहा है या बलफ ने कहा है इसके लावा ये भी अनुमान लगाए जा रहे हैं कि ये सांसद कोन हो सकता है कुछ लोग उत्तरप्रदेश के कुछ सांसदों के बारे में कह रहे हैं कोई पंजाब का कोई सांसद है उसके बारे में कह रहे हैं कोई कह रहा है कि यह हर्याना का हो सकता है कोई कह रहा है कि राजस्तान का हो सकता है और अटकले सबकी अलग-अलग है इस बारे में मैंने Social Media पर एक post डाली और Social Media पर उस post के जर्ये मैंने आम लोगों से और आप लोग जो मुझसे जुड़े रहते हैं उन लोगों से मैंने ये जानने की कोशिश की कि ये BJP का सांसद कौन हो सकता है जो किसानों के आंदोलन के समर्थन में इस्तिफाते दे और इन में से बहुत से ज़्यादा लोगों ने मुझे कुछ लोगों ने फोन कॉल्स करके भी कहा एक दो जाट लीडर्स के मेरे पास फोन आए और उन्होंने जो बताया इसके लाबा सोशल मीडिया पर जो आप लोग लिक रहे हैं कुछ पत्रकारों से मैंने बात की तो उसके बाद जो सबसे पहला नाम नंबर वन पर आ रहा है सांसदों में के जो किसान आंदोलन को लेकर इस्तीफा दे सकता है दोस्तों वो नाम है हिसार के सांसद ब्रिजेंदर सिंग का हिसार के सांसद ब्रिजेंदर सिंग पूर्व आई-एस है और आई-एस की नौकरी छोड़कर वो राजनीती में आये और उनका परिवार एक बहुत बड़ा राजनीती घराना है हरियाना का चोदरी छोटू राम सब लोग जानते हैं जिस तरह से उत्तर परदेश में स्वर्गया चोदरी चरण सिंग को जाटों के बीच बड़ा नेता माना जाता है उसी तरीके से हर्याना में स्वर्गया चोदरी छोटू राम उनको बड़ा नेता माना जाता है और हर्याना की राज जो इस्टिटूट्स चलते हैं और उनका बड़ा सम्मान है जगे-जगे उनकी परतिमाई लगी हुई है और हर्याना में वो एक बड़ा नाम रहे हैं इसमें कोई शक नहीं है और ये पूरा परिवार एक राजनितिक करम में जुड़ा हुआ है इस पूरे सिनेरियो में जिस समय चोदरी छोटू राम हुए उस समय हर्याना और पंजाब एक ही हुआ करते थे और चोदरी छोटू राम के जो बेटे हैं वो स्वर्गय नेकी राम जी थे नेकी राम जी ने संयुक्त जो पंजाब हुआ करता था उसमें राजनीती की कॉंग्रेस से जुड़े रहे काफी समय तक उसके बाद उनके बेटे यानि के चोधरी छोटु राम के पोते बिरेंदर सिंग वो राजनीती में आए और उन्होंने इस परिवार में राजनीती का स्तर बहुत उचा उठाया बिरेंदर सिंग लगतार राजनीती में रहे और उन्होंने लगबग 42 साल तक 42 यर्स तक उन्होंने कॉंग्रेस की सेवा की वो कॉंग्रेस से जुड़े रहे और एक हिसार लोकसभा छेतर में ही एक विधान सभा सीथ है उचाना वहां से वो पांच बार MLA रहे हिसार पूरा जाटो का गड़ है और बिरेंदर सिंग की राजनीती वहां लगतार बढ़ती रही पहला चुनाव उन्होंने 1972 में लड़ा चोटे चुनाव भी लड़े ब्लोक परमोक वगेरा भी रहे वो चोटे बदो पर भी रहे उसके बाद 1977 से और सन 2000 के बीच में वो पांच बार उचाना से MLA रहे और जब वो खुद MLA नहीं रहे उचाना से और सांसद बन गे तो उनकी पत्नी प्रेम लता वहां से विधायक रही पूरा परिवार राजनीती पर छायारा लंबे समय तक जब वो विधायक रहे बिरेंदर सिन तो उस दोरान वो तीन बार हर्याना की अलग-अलग सरकारों में कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे पूरा रुतबार आ उनका इसके अलावा उन्हें तीन बार सांसद बनने का भी मोका मिला एक बार लोकसभा से दोर बार राज्यसभा से लोकसभा से वो चुनाव जीते 1984 में जब इंदिरा लहर थी और राजीव गांधी प्रैमिनिस्टर बने थे हिसार से उन्होंने किसे हराया था ओम परकास चोटाला जैसे तिगज को भारी अंतर से हराया था बिरिंदर सिंग में इसके बाद वो चुनाव उसके बाद उनकी राजनीतिक स्थिती थोड़ी खराब हुई और उस हर्याना में चुक कॉंग्रेस का डाउनफाल थोड़ा सा हुआ तो इस बीच उनकी स्थिती डगमग हो गई इसके बीच में उन्हें विधायक भी रहना पड़ा सांसद बनने के बाद फिर वो जब चुनाव आर गए तो बाद में विधायक भी बने और कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे लेकिन फिर दुबारे लोगसभा के सांसद नहीं बन पाए तो कॉंग्रेस ने 2010 में जब मनमौन सिंग की सरकार थी उन्हें राज्यसभा में बीचा और पूरे 6 साल तक वो राज्यसभा सांसद रहे 28 अगस्थ 2016 तक और उनकी जो इस्थिती थी वो इस्थिती ये थी कि उन्हें सुरी वो 28 अगस्थ 2014 तक राज्यसभा सांसद रहे क्योंकि 16 अगस्थ 2014 वो जिंद में एक बड़ी राज्यनितिक रैली हुई उसमें अमित्षा जो कि उससमें बीजेपी कत्यक्स पे उनकी मौझूदगी में बिरेंदर सिंग ने बीजेपी जोइन कर लिए बीजेपी जोइन करने के बाद उन्हें उनकी जो राज्यसभा सीट थी उससे स्तिफा देना पड़ा और फिर वो वहाँ से उसी सीट पर बीजेपी ने उन्हें राज्यसभा सांसद चुनवा दिया क्योंकि बीजेपी की हर्याणा में सरकार बन चुकी थी खट्टर वाली और उसके बाद उनके विधायकों की संख्या इतनी थी कि वो किसी को भी अपना राज्य सभा सांसद चुनवा लें। और वहाँ से राज्य सभा सांसद ये चुन ले गए। उसके बाद इन्हें नवंबर 2014 में ये मंत्री भी बने और जो नरेदर मोधी की पहली सरकार थी उसमें ग्रामीन विकास, पंचायती राज, सैनिटेशन, पेजल, स्टील, आदी कई डिपार्टमेंट्स को इन्हों ने देखा और मिनिस्टर रहे। लेकिन जब 2019 का लोगसभा चुनाव नस्दीक आया तो इस्थिती बदलने लेगी। एक तो 75 प्लस वाली केटेगरी आगई बिरेंदर सिंग की और इसके अलावा बीजेपी ने एक पॉलिसी बनाई कि एक परिवार एक टिकट अब चुंकि बिरेंदर सिंग खुद राज्य सभा सांसाथ थे उनकी पतनी विधायक थी पिछली बार उचाना से और इस बार वो चाह रहे थे कि अपने बेटे बिरेंदर सिंग को जो कि 1998 के आईएस हैं उनको वो अपनी जगह पर टिकट दिलवा दें मतलब हिसार सीट से टिकट दिलवा दें लेकिन उनसे एक आ गया कि आपको फिर राज्य सभा सांसाथ हम नहीं बनाएंगे और आपको भी टिकट नहीं मिल सकता इस तरीके से उन्होंने अपनी गुर्बानी दी और बेटे को आगे बढ़ा दिया उनके बेटे बिरजेंदर सिंग काफी पड़े लिखे हैं दिली के सैंट स्टीफन स्कॉलिज स बीए ओनर्स हैं उसके बाद जे अन्यू से मे की और 1998 के हरियाना के अडर के आईएस थे उसके बाद नोकरी छोड़ दी और बड़े ही एक जोरदार कॉंटेस्ट में बिरजेंदर सिंग ने 2019 का चुनाव जित लिया हिसार से और उन्होंने किसे हराया था दुश्यंत चोटा यहां से जन नाया कि जनता पार्टी जो उन्होंने नई पार्टी बनाए थी इन्डियन नैशनल लोगदल से अलग होकर तो उसके बैनर पर उन्हें हराया उन्होंने और बिरजेंदर सिंग को 6,03,000 के करीब वोट मिले थे और दुश्यंत चोटाला को 2,89,000 वोट मिले काफ यह बन गए सांसद ब्रिजेंदर सिंग जबकि दुश्यंत चोटाला 2014 में यहां से सांसद थे और उन्हें 4,04,000 वोट मिली थी इन्डियन नैशनल लोगदल के बैनर पर उन्हें बजनलाल के बेटे कुल्दीब बिश्नोई को हराया था यहां से मैं यह सब चीजें से लिए बता रहा हूँ कि पूरा परिवार हमेशा राजनीती में रहा राजनीतिक जो भी पावर में रहे उनका फायदा उठाया जब कॉंग्रेस अपनी ताकत पर रही कॉंग्रेस में रहे जब बीजेपी उठने पर आई तो बीजेपी में शामिल हो इसके लावा पिता जी मंतरी रह लिए इसके लावा मा विधायक रह ली और उसके बाद बिरिजेंदर सिंग बिना कुछ करे ही मोधी लेर में सांसत बन गए अब इसके बाद एक जो मंशा थी बिरेंदर सिंग की उनकी मंशा यह थी कि उनके बेटे बिरिजेंदर सिंग को भी मंत्री बना जाएगा के अंदर में ये उन्हें बहुत बड़ा अपसोस रहा कि ना तो वो तो मंत्री रही नहीं उन्हें से मंत्री बन से इस्तिफा देना पड़ा क्योंकि वह वहां से अपने बेटे को टिकट दिलाना चाहते थे और बेटे को भी टिकट तो दिया वो सां चुनाव होगा क्योंकि अभी 3-4 साल के करीब अभी यहाँ पर चुनाव में समय है 2024 में लोकसवा का चुनाव हो रहा है और उप चुनाव में ये फिर क्या करेंगे ये बहुत बड़ा सवाल है कि क्या निर्दलिया लड़ेंगे चुनाव तो इतनी हिम्मत नहीं है कि चुनाव जीत पाएं और किसी दूसरी पार्टी से लड़ेंगे तो भी स्थिती सोलिड नहीं बनेगी क्योंकि सामने कुछे ना कोई बीजेपी का बड़ा जाट नेता ही आएगा इनके सामने चुनाव लड़ने के लिए तो फिलाल इनके बारे में अटकले इसलिए लगाई जा रही हैं क्योंकि इनकी एक वीकनेस है और उस वीकनेस को लोग उचाल रहे हैं कि यही इस्तीफा दे सकते हैं ब्रिजेंदर सिंग मैं यह नहीं कहा रहा कि यह सच में इस्तीफा देने वाले हैं लेकिन जितने भी लोगों पर मैंने डिसकसन किया जितने लोगों से मैंने चर्चा की जो नाम मेरे सामने आये लेकिन यहां एक बहुत बड़ा मैं सवाल आपको बता दूँ कि बिरिजेंदर सिंग अगर इस्तीफा देकर दुबारा चुनाव लड़ना चाहेंगे तो उनके लिए आसान नहीं होगा हिसार जाटों का गड़े लगबग 15-16 लाग के करीब यहां टोटल वोट हैं जिनमें 5 लाग जाट वोट हैं 1 लाग 80 हजार के आसपास ब्रहमन वोट हैं 65 हजार पंजाबी हैं 36 हजार बिशनोई हैं 4 लाग के करीब बाकी अन्य वोट हैं SC, OBC बगएरा जितनी सारी वोट हैं तो अगर बिजेंदर सिंग किसी भी अन्य पार्टी से चुनाव लड़ना चाहेंगे तो उन्हें निश्चित रूप से जाटों में वतों का विवाजन देखना पड़ेगा अगर बिजेपी भी जाट को यहां पर टिकर देगी तो जाटों में विवाजन होगा और जोरूरी नहीं कि 100% वोट ही नहीं मिले आधे भी वोट दूसरे को मिले तो ब्राममन, पंजाबी बाकी सारी वोट तो बिजेपी के पास ही जानी है तो बिरजेंदर सिंग इस उवापोहों में भी जरूर होंगे कि इस्तिफा दें या नहीं कहत दिया लेकिन इस बारे में अभी तक न राकिष्ट कहत ने कुछ कहा है ना किसी और ने कुछ कहा है इसके अलावा बिरजेंदर सिंग की पीड़ा ये भी बताई जाती है कि दूसीं चोटाला जी ने उन्हों जिनको अराकर वो लोक सबापोंचे उनके साथ मिलकर हरियाना में खटर साब ने सरकार बना ली जब जेजेपी की दस विदायक जीत करा गए और हरियाना में जरुत पड़ी दूसरी बार कटर साब को तो उनकी साहता ले ली गई तो इस हिसाब से भी उनके अंदर थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि एक फ्रस्टेशन होगा कि देखे जिस चोटाला को मैंने अराया जो मेरे सामने मुकाबिल कड़ा था उसी को आपने डिक्टी सीम मना दिया और मुझे कुछ भी नहीं दिया तो फिलाल दोस्तों यही एक सामने फिगर निकल के आ रही है कि ब्रिजिंदर सिंग ही वो सांसद हैं जो इस्तीफा दे सकते हैं देखते हैं क्या होता है कौन देता है आप देखते रहे हैं हर्ष की बात लाइक नमस्कार अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें